DIL ko tumse pyar hua की कहानी में बंद कमरे में आप सभी की जानवी और चिराग के बीच में होगा ड्रामा। जी हाँ, जिस लड़की के लिए आप सभी की दीपिका और यहाँ पृथ्वी ने कितना कुछ किया, पृथ्वी ने तो जान भी दे दी, वो भी Lavanya के साथ अपने रिश्ते को मनाने के लिए। लेकिन अब Lavanya को जानवी और चिराग के रिश्ते का सबसे पहले पता चलेगा और उसके बाद दीपिका और पृथ्वी को, और इसी के बाद यहाँ पर Lavanya को बड़ा झटका लगने वाला है। जी हाँ, कहा जा रहा है शादी के बाद अपनी पहली रात यहाँ पर कुछ ऐसा पिला देने वाली है वो चिराग को, जिसकी वजह से वो यहाँ पर जानवी को दीपिका समझकर उसके साथ रोमांस करता नजर आएगा। और उसी वक्त यहाँ पर Lavanya किसी काम से चिराग से मिलने आएंगे और चिराग को जानवी के साथ ऐसी हालत में देखकर वो शॉक्ड हो जाएंगी। और जब उन्हें पूरा सच होश में आने के बाद बताएंगे चिराग, तब वो कहेंगे यहाँ पर तुम तो एक अच्छे बेटे क्या पति क्या एक अच्छे भाई तक नहीं बन पाए चिराग, तुमने यहाँ दीपिका से शादी की, हम उससे नाराज थे, लेकिन जानवी का सच तो तुम दीपिका और पृथ्वी को बता ही सकते थे। अब क्या होगा?